जी आएनों प्यारे विद्यार्थियों सिख्थ क्लास दी मैथ दी बुकता चप्टर नंबर फाइव अंडरस्टेंडिंग एलिमेंटरी शेप्स उस चप्टर दी एक्सरसाइज 5.8 विद ब्रीफ नोट्स इस वीडियो चैसी करन जा रहे हां तो तुसी सारे अपनी नोट्बूक लेलो ते पैन लेलो ते जड़े नोट्स, definitions, explanations जड़ी आहनगी हैं उननों बड़े त्याना सुननना है ते नोट्स लिखते रूपत वी रिटर नुब विच भी तड़े सावने पेश कीते जा रहे हैं उननों करन दा प्रैक्टिस जड़ी ये अभ्यास जड़ा है और जुरूर करना है ठीके ते अगर तुसी चैनल हले सब्सक्राइब नहीं किता ते चैनल नों सब्सक्राइब कर लो सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करना है ठीके जी तो अव शुरू करिये ओके, what is a polygon? a polygon is a simple closed curve entirely made up of line segments इस sentence नू चंगी तरह memorize कर लो और अपने दिमाग विच बिठा लो ते जड़ियां दो गलना ये दे विच दो phrases ने उननों त्यान देना है एक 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 है simple closed curve ते दूसरी गले line segments entirely line segments, entirely मैंने सारे दे सारे line segments होने चाहिए देने कोई भी arc नहीं होने चाहिए ठीके ते simple curve तो अनू पता है बच्यों, we have already discussed in the previous videos, simple curve और जे दे विच लाइन क्रॉस नहीं कर दी ठीके न, they don't cut each other, ते closed बने, both the ends of that line are joined, both the ends are meeting each other, ठीके तो एक ते simple curve होना चाहिए, close curve होना चाहिए ते ते तीजी गल, only line segments होने चाहिए देने, एक गलना बड़ी important है, definition is very important, this definition will help us in deciding whether a certain figure can be classified as a polygon or not, ठीके न, अगर आस अनू परी भाषा समझ आजेगी, कि simple closed curve, ते only line segments होने चाहिए ने, only then that a figure, a given figure is a polygon, otherwise it is not polygon, जदो सी स्वाल करांगे वादे बीच एगाल आएगी, ते इस चीज़ नो चाहिए तरह समझ लगो, ठीके, we can classify polygons according to the number of their sides, जिनने line segments होनगे, जिननी line सोनगिया, वोदे हिसाब दे नाद, जिननी sides होनगिया, वोदे हिसाब दे नाद, वोदे नाम तता जंद है, so triangle has got three sides, quadrilateral four sides, अगर five sides ओनगिया, polygon दिया, it is known as pentagon, पेंटागन, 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 पांच, याद करन चे सान्नी होएगी, hexagon, six sides, फिर आगया heptagon, उन हेप्त तो याद रखलो हफ्ता, है देखो, hepta है ना, hepta, ते hepta मने हफ्ता, हफ्ता जिक इनने दिन होनदेने, साथ दिन होनदेने है ना, so heptagon means seven sides, ते octa, octa मने अश्ट, जिदा अश्ट पदी होनदी है ना, octa मने अठ, एड़े तो, octa मुलकी एभी एड़े तो बनदा है, ते अठ भी एड़े तो बनदा है, so octagon means eight sides, so very easy हना, hepta मीन्स हफ्ता, हफ्ता, हफ्ता मीन्स seven, seven days दा एक ली है, hexagon means six याद रख लो, hexa which we say x अंदा है, ते six which we x अंदा है, ठीक है बच्चे हो, so इस तरह है चीज तो अनो याद करनी बड़ी असान हो जाएगी, अग उन्हें इन्हें दी figures भी देख लिए, याद को, triangle, three sides, triangle is the polygon of least number of sides, ठीक है, quadrilateral four sides, pentagon five sides, hexagon six sides, heptagon seven sides, दीक काउंट कर लीक, दो, तिन, चार, पंच, छे, सत, ठीक है, octagon eight sides, one, two, three, four, five, six, seven, eight, ठीक है जी, so ऐसे बच्चे उसी तो अड़ा notes, polygon होना सी देख देया, exercise, ठीक है, okay, question number one, examine whether the following are polygons, if any one among them is not, say why, केंदे याई, चार जड़ी figures आगी हैं, देती हों, यहाँ, एना नुपड़े ते आननाल देखो, ते दसो की a polygon हेगे ने या नहीं हेगे, अगर एना चो कोई polygon नहीं हेगा, ते दसो क्यों नहीं हेगा, ठीक है, आओ देखिए, answer एदा उन, okay, एद देखो, number a is not a polygon, क्यों, because it is not a closed curve, उन देखो, क्यासी ना दानो definition ते आनना पड़नी है, definition रिच किया बचे हो, simple closed curve consisting only of line segments, उन देखो line segment ते आगे ने सारे, एवी line segment, line, सारे line segment ने, एक कर भी हैगा, एक simple curve हैगा, एक simple है, किते line cross नहीं कर देखो, but it is not a closed curve है, देखो, एक end इते ओपन हैगा, एक end इते ओपन हैगा, so the ends are not joined, it is not a closed curve, polygon has to be a closed curve, ठीके, ते देखो B जड़ा है, it is a polygon, एक देखो polygon आगा, एक closed curve भी आगा, देखो, it's a closed curve, it's a simple curve, ते सारे line segment आगे ने, एक की आगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, it's a hex circle, ठीके, होन देखो C जड़ा है, और D, C and D are not polygons, they are not made up only of line segments, a closed curve है गाया, a simple curve ही है गाया, but it is not made up of line segments, ठीके, इसी तरह बच्चे है भी, it is a closed curve, it's a simple curve, but it is not made up entirely of line segments, एह line segment है, एह line segment है, but this is not line segment है, देखो, एह line segment नहीं है, it is an arc, so this is not polygon, this is not polygon, this is not polygon, this is not polygon, this is polygon, जड़ी में definition तो अनुद सीसी स्टर्टिंच, उनुद चंगी तरह दिमागी में ठालो, for a figure to be a polygon, it must be simple curve, it must be closed curve, and it must be made up entirely of line segments, ठीके है बच्चे हो, so, ऐसी question number 61, question number 2, name each polygon, हर एक polygon दा नाम दसो, make two more examples of each of these, ते हर एक polygon दे, जो तुसी नाम दसोगे, वोदे दो दो उधारन तुसी अपने आप बनाओ, एब बच्चे हो सी कर चुके है नोर सुचाह रही हैं, 1, 2, 3, 4, so, A is quadrilateral, 1, 2, 3, so, B is triangle, 1, 2, 3, 4, 5, पंच साही डाले नों, पॉलिगन नों की किने पेंटागन, पेंटागन हो गया, ठीके, एक इना है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, so, A is octagon, it is an octagon, so, एक बड़ा असान सिगा, और उन्हें दे ऐसी दो-दो एक्जाम्पल करिए, ओके, quadrilateral दा, एक एक एक्जाम्पल है हो गया, बच्चों, एमें जान के इस तरह दा बनाया है, आप polygon can be like this also, ठीके, क्योंकि देखो, इट से close curve, इट से simple curve, and all our line segments, एक, दो, तिन, चार, ते quadrilateral, एक बनगा normal अड़ा होंदा है, triangle ते कोई बड़े असान है, triangle ते तुस्य आई-सो-सिल्स बनातो, scaleen बनातो, एक equilator बनातो, rectangle triangle बनातो, so triangle बनाना ते बड़ा असान है, सिंपल है, असी बड़े सारे triangle, जड़े previous videos वीच असी कर चुक के हैं, ठीक है, so this वोद एक बड़ा triangle ते बोध ही असान है, और देखो pentagon, so एक normal pentagon इस तरह बनाता है जड़ा सी, we are familiar with एक pentagon असी, इस तरह बना दिता, एक, दो, तिन, चार, ते पांच है, देखो, no line is crossing, it's a closed curve, and it is consisting only of line segments, उन अक्टागन देखिए, एक ते normal इस बनाता है, एक, दो, तिन, चार, पंच, छे, सत, अठ, ते इक इस तरह बनाता है, आप देखो, एक, दो, तिन, चार, पंच, छे, सत, अठ, एक बना गया, ठीक है बच्चो, this is also an octagon, this is a polygon, because it's a closed curve, it's a simple curve, and it is made up, entirely of line segments, ठीक है, ओगे चलिए, question number 3, question number 3, उन देखो कि ये, draw a rough sketch of a regular hexagon, hexagon means six sides, the regular means, all sides are equal, connecting any three of its vertices, कोई भी ओदे तिन वर्टिसे नो जोईन करो, and draw a triangle, एक triangle draw करो, फिर के दे, identify the type of the triangle you have drawn, ते जिस किसम दा triangle तुसी बनान देओ, उदी पिछान करो, और किस किसम दा triangle है, उन बच्चो रफ, hexagon बनाना हुए थे की करना है, पॉइंट आ गया, फिर सुईनू इतहे रखो, ते pane 1-clock इत्थे बना हुए, फिर सुईनू इत्थे रखो, ते 1-clock इत्थे बना दो, उन्हें किन्ने आर्क बन गया वो छे बन गया वो एक दो तिन चार पंज छे उन्ह सारे उन जोड़ दो एक दो तिन चार पंज ते छे एट वड़ा बन गया बच्चियो रेगुलर हेक्सागन सो सिंपल किन्ना असान है सरकल बनाना है ते कंपस नो छोटा वड़ा कीते बिना सारे सरकल ते किते हुई शुरू करके आर्क बनानी शुरू करनी छे आर्क आपने आपने आप जोले तो इत्थरी शुरू करोगे ते अखीर ली आर्क इत्थ ही आ जाई है अपने आपी ठीके जो अनकी था, यह triangle बन गया, ते केड़ा बच्चे बन गया, देखो, साफ देखना पता लग रहा है बच्चे ओ, the type of triangle formed is equilateral, यह equilateral triangle है, because this side, this side, and this side, all the three sides are equal to each other, यह सड़ा equilateral triangle बन गया, ठीक है बच्चे ओ, so, यह question number 3 जड़ा है, यह तो उन्हों अपने करना पहेगा, paper लेके, rough paper लेके, draw करना पहेगा, ते practice करनी करेंगी, ठीक है, question number 4, draw a rough sketch of a regular octagon, उन्हों यह बड़ा मज़दार स्वाले बच्चे, octagon means a polygon of eight sides, ते regular अर्थात, all sides should be equal, can they use squared paper if you wish, यह तुसी चौन दे हो, ते तुसी एक वरगा कार, square paper यूज कर सरग दे हो, यह बच्चे बन तन दस्तामा बड़ा बदी है method है, और बड़ा interesting है है, फिक हैंदे draw a rectangle, एक rectangle draw करो, by joining exactly four of the vertices of the octagon, इस octagon दे चार vertices नूँ जोड़ के, एक rectangle भी बनाओ, और बच्चे यह किस तरह करना है देखो, तुसी पहले एक square ला लो, यह दको square मैंने, पता है तो अनों बच्चे हो, square के दा बनादा ना, square के दा होंदा है, it's a quadrilateral, with all the four sides equal, and all the four angles 90 degree, every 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 90 degree, अगे ने, तो चारो साइडम बराबर ने, पहला step ते बच्चे आया है, उन्हेंने कहले, square ले लो, तो तुसी square ले लो, तुसी square ले लो, ले ले स्क्वेर, अगे की करना है, बच्चे हो, draw the diagonals, एह diagonal join करता, एह दखो, फिक कर जी line में dotted बनाती है, एह join करता, ठीक है बच्चे हो, अगला step की करना है, बच्चे हो, इस line दा midpoint लेना है, जे 10 cm, ले ये तुसी line, LMB, if you have taken this 10 cm, थे 5 cm थे एक बिंदू ला दो, इस line दा, इस side दा midpoint ले लो, इस side दा midpoint ले लो, ते इस side दा midpoint ले लो, उन इननों आपसे जोड़तो, इस तरहां एह देखो, इस ता जोड़ता, एह midpoint जोड़ता, फिर इनों इस तरहां जोड़ता, ठीक है, एह हो गया, अगला step क किये, इत्थे रखो compass, इत्थे स्वी रखो, ते इत्थो दी लेके circle इंदा, ड्रॉ कर दो, इक circle ड्रॉ कर दो, मलगी इत्थे compass रखनी है, ते इन्नी खोल नी है, इत्थे दा खोल लो, या इत्थे दा खोल लो, या इत्थे दा खोल लो, या इत्थे दा खोल लो, इको गल ते एक सर्कल दोड़ा बन गया पॉन देखो बच्चे लड़को 6 पॉइंट आगे 8 पॉइंट आगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 उन्हें सारे नों जोड़तांगे ते सन्नुकी मिल जाएगा ओक्टागन एह देखो बच्चे ओ एह असी जोड़ता 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 एह बन गया साड़ा 8 पॉज ओक्टागन उन्हें तुसी की करना है बच्चे ओ एह बन गया ते उन्हें तुसी एक ही करके स्क्वेर नों, सरकल नों ते डाइगनल्स नों, लाइन्स नों असी मिटा देना है देखो, मैं स्क्वेर मिटा देता है हाना, क्यों वहते मिन्हों सिर्फ साहरा चाहिदा सी बनान ली फिर मैं की कीता है रवड दे नाड मैं डाइगनल्स नों ली रैंड मिटा देती ते हुन मैं की कीता है मैं सरकल भी मिटा देता ते यह बच्चेव मेरा बन गया रेगुलर ओक्टागन देव किना सोना किना प्यारा ओक्टागन बन गया हना रेगुलर ओक्टागन हुनों केने ने join the four vertices to make a rectangle ते लोजियों भी कर देने आपा यह जोड़ देते आपा एक vertex ऐवला एक vertex ऐवला एक vertex तिन ते चार जोड़ते मैं ते जोड़ जोड़ेया एक बन गया सड़ा rectangle A B C ते D ठीक है बच्चेव एक सड़ा बन गया अपना rectangle असी यह होर भी ता अंगना बना सकते एक मैं इत्थे जोड़ सकता था सी इद्दा एनू मैं इद्दा जोड़ दुमा फिर मैं इनू इस्तरा जोड़ दुमा ते फिर मैं इस्तरा जोड़ दुमा ते मैं इस्तरा जोड़ दुमा मैं एक भी कर सकता सी बा ओधिनाल क्यों ना सी बच्चेव ओधिनालो बन जान सी square बन जान सी square is also rectangle मैं इस्तरा बनाया है, तुसी इस्तरा यू बना सकते सी के एनू इत्थे एद्धा जोड़दो, एनू फे इत्थे एद्धा जोड़दो, एनू एद्धा जोड़दो, एनू एद्धा जोड़दो, एफ बन जनाना सी तवादा, a square, a special type of rectangle. असी पहली exercise पड़े है ना, कि comment और explain how square is a special kind of rectangle, so square is a rectangle whose all four sides are equal, so उस तरह भी तुसी कर सकते हैं, ओ तरीका भी ठीक है, तरीका भी ठीक है, ठीक है ना, अँन असी अगला स्वाल करें, आँ बचे बड़ा interesting स्वाल है, मिन्नों बड़ा मजा है करके, तो मैं सोचे आँ सी गा, पी तुसी एनू अपनी notebook वीच, register वीच, rough paper वीच, एदा अभिहास, एदी practice जरूर आप परनी है, तो तो आनू बड़ा मजा आएगा करके, और यह बड़ी interesting चीज बनेगी, ठीक है, उन आगया सादा last question, a diagonal is a line segment that joins any two vertices of the polygon and is not a side of the polygon, मलकि जड़ा diagonal है बचे हो, वो कोई भी दो vertices नो join करदा है, पर उस side नहीं होंदा, ठीक है, उन देखो जदा, एवी vertex है, एवी vertex है, जोड़े हो है ना, दो vertex नो जोड़े है, पर एस side हैगी है, यह diagonal नहीं हैगा, ठीक है, so a diagonal is a line segment that joins any two vertices of the polygon and is not a side of the polygon, draw a rough sketch of a pentagon and draw its diagonals, ठीक है बच्चो, सो असी की किता pentagon draw करता है देखो, इस तरह एक है, इनने कोई regular pentagon नहीं है, कोई rough draw कर दो, इस तरह बड़ा सौक है बच्चो देखो, इदा ली line फिर इदा ली बराबर दी ला ली, इथो दी तुसी ना इदा, इदा रखके मड़ा या, इथो दीक line इदा खिचो, इधो इदा खिचो, फिर इदा थले, इधे इधे थले नाप के, ते फिर जोड़ दो, बस बन गया, इधे डागनल्स ड्राओ करो, इत्व दीक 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 डागन फिर तिन ते फिर आपने देख चार ते ऐ हो गया पंच तो आप एंटागन हैस फाइव डाइवनलस तो प्यारे विद्यार की हो एसी ट्वाड़ी एक्सरसाइज फाइव पॉइंट एट दे फाइव कोश्चल्स तो तुसी ऐस सारे स्वाला नूँ आप फुटा लेके, कंपस लेके, स्केल लेके एनदी आपने आप प्रेक्टिस जरूर करनी है तो इसी ट्रहां प्यारे विजार चुतुसी मैनत देनाल, लगन देनाल, निरंतरता देनाल, अनुशासन देनाल, डिसिप्लिन देनाल अपनी पड़ाह कर दे रो, ते खूप त्रक्कियां करो, अगले वीडियो तक ले, गुड़ बाई पड़ा सारे अंदा, बहुत बहुत अनुवाद, रब रखा, थेंक यू बरी मच